गेहूं की सबसे अच्छी वैरायटी जिसको अगर किसान भाई 2022 में लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा उत्पादन इस वैरायटी से ले सकते हैं। जी हाँ किसान भाइयों, आज हम गेहूं की एक उन्नत वैरायटी जो मध्यम अवधि में पककर तैयार हो जाती है, उस वैरायटी के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, उस वैरायटी का नाम है पूसा तेजस HI 8759। किसान भाइयों, यह गेहूं की मध्यम हाइट वाली वैरायटी है जो 115 से 125 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस वैरायटी से किसान भाई 28 से 32 कुंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन ले सकते हैं। इस गेहूं की वैरायटी की क्या-क्या विशेषताएं हैं और किन-किन क्षेत्रों में किसान भाई इस वैरायटी को लगा सकते हैं, छोटा सा ये वीडियो होने वाला है। आप इस वीडियो को पूरा देख ले ताकि आपको गेहूं की एक उन्नत वैरायटी की जानकारी मिल सके। फटाफट से चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, इस वीडियो को लाइक और अपने किसान भाइयों के पास शेयर भी जरूर करें। किसान भाइयों, पूसा तेजस जिसे HI 8759 के नाम से जाना जाता है, ये वैरायटी मुझे काफ़ी पसंद आई है क्योंकि हमने पिछले साल भी इस वैरायटी को लगाया था और ये वैरायटी काफ़ी अच्छी वैरायटी है। वीडियो क्लिप में जो आप गेहूं देख पा रहे हैं, ये गेहूं भी पूसा तेजस गेहूं भी है और हमने पिछले साल लगाए थे और हमारी ये फसल आप देख सकते हैं। पूसा तेजस की फसल 115 से 125 दिन के मध्य पककर तैयार हो जाती है। मुख्य रूप से आप इस वैरायटी की बुवाई हल्की लाल ज़मीन में भी कर सकते हैं। हल्की ज़मीन से भी आप इस गेहूं को लगाकर प्रति एकड़ 28 से 32 कुंटल तक उत्पादन ले सकते हैं। इसके अलावा इस वैरायटी की जो ऊंचाई है वो मध्यम होती है 80 से 85 सेंटीमीटर के आसपास, जिस कारण तेज हवा में पौधा सीधा खड़ा रहता है, पौधा आड़ा गिरने की समस्या नहीं आती है। इस वैरायटी की बालियां आप देखेंगे कुछ अलग ही आपको नज़र आएगी। बालियां आपको छोटे आकार में नज़र आएगी, लेकिन उनमें जो दाने हैं वो काफ़ी पास-पास में होते हैं। दाना मोटा, वजनदार और चमकदार होता है, जिससे दानों में वजन ज़्यादा होता है, जिससे उत्पादन ज़्यादा निकलता है। मंडी में रेट काफ़ी अच्छे आपको मिल जाते हैं। कहने से मेरा मतलब है कि पूसा तेजस गेहूं की ये काफ़ी अच्छी वैरायटी है, मेरी पसंदीदा वैरायटी भी है। इस वैरायटी से किसान भाई हल्की ज़मीन में भी अधिक उपज उत्पादन ले सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी में 4 से 5 सिंचाई की ज़रूरत हो सकती है। इस वैरायटी।